हेलो जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कुछ मैथमेटिक्स से कुछ ट्रिकी क्वेश्चन का। जैसे हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, आप देख सकते हैं दिया गया है UNDER ROOT x के UNDER ROOT x के UNDER ROOT x के UNDER ROOT x dot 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 infinitive. ठीक है, ऐसे क्वेश्चन को आप कैसे solve करेंगे बिल्कुल आसान तरीके से। इसके लिए आपको एक रूल को ध्यान देने वाली बात है। ठीक है, पहला रूल आपको ध्यान देने वाले थे। रूल में क्या लिखा गया है कि जब कोई संख्या अगर इन्फिनिटिव अर्थात अनंत तक लिखी है और करणी के अंदर की संख्या समान हो तो जो संख्या लिखी है वही उसका उत्तर होगा। बिल्कुल ये रूल दोस्तों हर जगह अप्लाई होता है। बस आपको ध्यान देने वाली बात है कि जो UNDER ROOT है अर्थात ये जो UNDER ROOT में है ये x होना चाहिए और इसके UNDER ROOT वही संख्या होनी चाहिए और ये आपका इन्फिनिटिव तक होना चाहिए, तब ये शर्तें ये नियम लागू होगा। ठीक है, नियम को एक बार और देख लीजिए कि जब कोई संख्या अगर इन्फिनिटिव तक लिखी है, ठीक है, और करने के अंदर है संख्या समान हो तब उस संख्या को वही आंसर आएगा। मान लीजिए कि ये हमारा लिखा गया है UNDER ROOT x के UNDER ROOT x के UNDER ROOT x और डॉट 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 इन्फिनिटिव तक, तो इसका आंसर इन्फिनिटिव ही आएगा। ठीक है, मैं आपको इसका हल करके भी दिखा देता हूँ। जैसे यहाँ पर इसी को solve करते हैं, जैसे क्वेश्चन दिया गया है तो इसको solve करते हैं। जैसे हम इसको solve किए, देख सकते हैं आप x, ठीक है, x बराबर मानेंगे तो x गुणे और यहाँ पर UNDER ROOT को हम x मान लेते हैं तो x स्क्वायर बराबर x स्क्वायर और x बराबर x, इसका आंसर होगा। ठीक है, ठीक इसी प्रकार एक नीचे भी आपको उदाहरण के तौर पर दिखाते हैं, जहाँ से आप देख सकते हैं ये जो आपका उदाहरण है UNDER ROOT five UNDER ROOT five UNDER ROOT five और UNDER ROOT के UNDER ROOT five, ठीक है, dot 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 infinitive तक है। आप ध्यान दीजिएगा कि ये शर्तें केवल आपको इन्फिनिटिव जैसे आपको क्वेश्चन में पूछ रहा है ए के लिए ये शर्तें हैं और इसका भी आंसर क्या आएगा, आ पाँच ही आएगा। ठीक है, ये चार बार जो दिया गया है UNDER ROOT five के UNDER ROOT five के UNDER ROOT five के UNDER ROOT five, ठीक है, इसको आप जब हल करेंगे आप हल कीजिएगा, यदि पाँच नहीं आता है तो फिर आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जैसे क्वेश्चन नंबर हमारा दूसरा है, उदाहरण के तौर पे दिया गया क्वेश्चन है कि UNDER ROOT आठ UNDER ROOT आठ के UNDER ROOT आठ के UNDER ROOT आठ, ठीक है, dot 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 infinitive, यहाँ पर भी इसका आंसर ये जो UNDER ROOT में है आठ वही इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, और दोस्तों यदि इन्फिनिटिव की जगह पर यहाँ पर यदि क्वेश्चन मार्क लिखे जाए, ठीक है, जैसे UNDER ROOT five UNDER ROOT five UNDER ROOT five और UNDER ROOT five dot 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 infinitive न रह के यदि क्वेश्चन मार्क लगे तो उसके लिए क्या रूल लगेगा। ठीक है, तो इसके लिए आपको दिखाते हैं, नीचे मैंने एक रूल लिखा है, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं इसमें आपका अनंत तक नहीं लिखा है, ठीक है। तो अनंत तक नहीं लिखा है तो इसके लिए क्या नियम लगेगा, इसको आप सवाल के तौर पर कैसे लगाते थे और ट्रिक के अनुसार कैसे लगाएंगे। पहले आप देखिए कि आप कैसे लगाते थे। यहाँ पर आप मानकर लगाते थे, y मानकर उसका वर्ग करके लगाते थे, लेकिन इसको कुछ नहीं करना, बिल्कुल आसान तरीके से दोस्तों बताऊंगा, आप बस वीडियो को देखते रहिए। यहाँ पर आपका लिखा है UNDER RUTE एक्स के UNDER RUTE एक्स के UNDER RUTE एक्स के UNDER RUTE एक्स बराबर क्वेश्चन मार्क। अब इसमें ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पर इन्फिनेटिव नहीं लिखा गया है कि dot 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 infinitive, ठीक है। तो इसको हम कैसे solve करेंगे, इसके लिए एक सूत्र की ज़रूरत होगी। पहले आप देख लीजिए आप कैसे solve करते थे। पहले आप y मानते थे, उसके बाद दोनों पक्षों का वर्ग करने पर वाई स्क्वायर आ गया, फिर x UNDER RUTE x, फिर UNDER RUTE पुनः फिर करते थे, पुनः उसको वर्ग करने पर तो वाई स्क्वायर आ जाता था, x square into x under root x, इस तरह करके आप काफ़ी समय लगाते थे, तब आपका आंसर आता था। देखिए आंसर क्या आया है, और ठीक मैं इसी सवाल को लगा के दिखाऊंगा ट्रिक से, उसका आंसर क्या आएगा, सेम आंसर आएगा। जैसे यहाँ पर y आया है, y बराबर x की घाते x पंद्रह बट्टा सोलह, ठीक है, ये आ गया आंसर। अब इसी को हम ट्रिक के अनुसार कैसे लगाएंगे, तो देखिए जैसे ये क्वेश्चन है हमारा, ये जो क्वेश्चन सेम था जो मैंने आपको ऊपर दिखाया था, यहाँ पे ये ठीक सेम क्वेश्चन है, वैसा ही वही क्वेश्चन है। अब इसको हम ट्रिक के अनुसार कैसे कहेंगे, इसके लिए एक सूत्र की ज़रूरत होगी। सूत्र है हमारा एक्स स्क्वायर की घाते एन माइनस वन, ठीक है, और इसके ही बटा टू की घाते एन, जहाँ पर आपका एक्स संख्या दर्शाया गया है, अर्थात जो इसमें संख्या दी गई है एक्स, एक्स और एक्स, ये संख्या कितनी है, ध्यान रहे दोस्तों ये संख्या जो है समान होनी चाहिए, अर्थात इसमें भिन्नता नहीं होनी चाहिए। जैसे कि यहाँ पर एक्स लिखा है तो यहाँ पर वाई नहीं होनी चाहिए, ठीक है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। तो जहाँ पर यहाँ पर x लिखा है, यहाँ पर भी x और यहाँ पर भी x, तो इसमें कोई भी भिन्नता नहीं है, तो इसके लिए ये सूत्र अलाउ है, ठीक है। तो इस सूत्र का आप प्रयोग करके आसानी से सवाल को लगा सकते हैं। सूत्र ध्यान रहे दोस्तों, x की स्क्वायर की घाते n minus one upon two की घाते एन, ठीक है, इस सूत्र से आप लगाएंगे। जहां मैंने आपको बता दिया कि x बराबर संख्या और n बराबर अंक का नाम, अर्थात अंक का नाम क्या है, इसमें x का अंक का नाम है। अब इसी सवाल को हम solve करते हैं ट्रिक से। जैसे मैंने यहाँ पर solve किया है उस सूत्र के अनुसार, तो ये x के स्क्वायर फोर माइनस वन, जहाँ पर आपको दिख रहा है यहाँ पर जो x है ये कितने बार है, तो चार बार है, ठीक है। तो x कितने बार लिखा गया, एक दो तीन चार बार, ठीक है। तो इनकी संख्या, अंक की संख्या चार बार है, ठीक है। x की संख्या x बराबर हो जाएगा चार, पहले आप ध्यान दीजिएगा, और n बराबर अर्थात अंक का नाम कितना है, x है, ठीक है। तो यहाँ पर n का की जगह पर हम चार लिखेंगे। तो यहाँ पर हम लगाते हैं जैसे एक्स स्क्वायर की घाते, ठीक है, n का माइनस वन होता है तो n की जगह पर चार लिखेंगे, माइनस वन बटा दो के घाते चार। अब इसको solve करें, ठीक है, यहाँ पर दो के घाते चार मतलब कि सोलह और सोलह माइनस वन बटा टू की घाते चार, टू की घाते चार का मतलब सोलह, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सोलह माइनस वन बटा यहाँ पर हो जाएगा सोलह, तो सोलह में से माइनस वन जाए हो जाएगा पंद्रह बट्टा सोलह, ठीक वही आंसर आया, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपका एक्स की घाते पंद्रह बट्टा सोलह ही आंसर आया ट्रिक से भी। तो दोस्तों आप परीक्षा में जाएंगे तो ऐसे ट्रिक का ही प्रयोग करें, न कि ये पूरे तरह solve करेंगे। जैसे यहाँ पर solve करके मैंने दिखाया है कि इस तरह आप solve ना करें, क्योंकि इसमें आपको ज़्यादा समय लगेगा और समय के अभाव से आप सारे क्वेश्चन solve नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए आप ट्रिक का प्रयोग कीजिएगा, ठीक है। ऐसे ही दोस्तों मैं आपको डेली एक नई ट्रिक के अनुसार वीडियो प्रोवाइड करता हूं, तो इस वीडियो में भी मैं ऐसा ही क्वेश्चन प्रोवाइड किया हूं। तो अगले वीडियो में भी आप पाना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई भी कोई मैं ट्रिक में बताऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुँचता रहे, ठीक है। जैसे उदाहरण के तौर पर एक और क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर आप देख देखते हैं क्वेश्चन नंबर, यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया है क्वेश्चन नंबर दो, ठीक है। उदाहरण के तौर पर जैसे यहाँ पर under RUTE फाइव के under RUTE फाइव के under RUTE फाइव के under RUTE फाइव के under RUTE फाइव, ये कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच बार, ठीक है। तो हम सूत्र के अनुसार लिखेंगे, जैसे सूत्र था हमारा कि एक्स के एक्स के स्क्वायर की घाते एन माइनस वन, ठीक है, और बटा टू की घाते एन, ठीक है। ये हमारा सूत्र था। इस सूत्र पर हम solve करते हैं। जैसे ये मैंने लिख दिया एक्स की जगह पर पाँच, ठीक है, तो एक्स के स्क्वायर, ठीक है, एक्स के स्क्वायर और यहाँ पर जो संख्या है हमारी पाँच है, तो पाँच माइनस वन और बटा दो, दो की घाते पाँच, ठीक है। तो इसको solve करेंगे, जैसे दो के दो को गुणा कीजिए पाँच बार, तो दो के गुणा करेंगे पाँच बार तो कितना आ जाएगा, तो आ जाएगा कितना बत्तीस, कितना आ जाएगा बत्तीस, और बत्तीस माइनस वन ये इकतीस, और इकतीस बटा ये बत्तीस, ठीक है। तो कितना आ जाएगा हमारा पाँच की घाते इकतीस बटा बत्तीस। बिल्कुल आसान तरीके से Tricky से आप solve कर सकते हैं। तो पाँच की घाते इकतीस बट्टा बत्तीस इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक। एक और उदाहरण देख लीजिए, उदाहरण के तौर पर ये तीसरा है, देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है उदाहरण के तौर पर क्वेश्चन नंबर तीन, under root four under root four under root four के under RUTE फोर के under RUTE फोर के under RUTE फोर और यहाँ पर बराबर क्वेश्चन मार्क, ठीक है। ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन मार्क के लिए ये सूत्र केवल अलाउ है, अब इन्फिनिटिव वाला इस पर अलाउ नहीं करेगा, ठीक है। उसको आप उसी तरह solve किया जाएगा जैसे मैंने बताया है। तो इसके भी वही आप फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका एक्स यहाँ पर जो चार है तो चार की स्क्वायर और यहाँ पर छः, कितने चार, चार की संख्या है, under RUTE की संख्या कितनी है, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पर छः और माइनस वन, तो दो के घाते छः का मतलब चौंसठ और माइनस वन दिया गया है, तो यहाँ पर आ जाएगा तिरसठ और माइनस वन बटा चौंसठ, तो चार की घाते तिरसठ बटा चौंसठ, ठीक है, यही इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आप ऐसे सवालों को solve कीजिएगा। यदि कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा दोस्तों। तो वीडियो में इतना ही मैंने बताना चाहा है। यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि नई भी कोई भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो इसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुँचता रहे। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।